मेरे प्यारे भाई और बहनों, आप सबको मेरा हार्दिक प्रणाम। क्या कभी आपने स्वयं से पूछा है? कभी आपने अपनी दशा पर विचार किया है? कभी सोचा है आपने अपनी क्या दशा बना रखी है? मेरे प्रियजनों, ईश्वर ने हमें सब कुछ दिया है। रहने के लिए मकान, खाने के लिए भोजन, खर्च करने के लिए धन, फिर भी हमारी क्या दशा है? हमें दिल का चैन नहीं है, हमारे पास चित्त की शांति नहीं है। कभी आपने इस बात पर गौर किया है और स्वयं से पूछा है कि ऐसा क्यों है? इंसान को जो चाहिए अब वो सब तो ईश्वर ने अपनी कृपा से इंसान को दिया है। इसके बावजूद हमारे दिल में चैन नहीं है। आखिर इसका कारण क्या है? कुछ दिन पहले मुंबई में मुझे एक महिला मिली जो एक बड़े अमीर खानदान की है। उसने कहा, मैं आपसे अकेले में कुछ बात करना चाहती हूँ। मैं उससे मिला, तब वह रो कर बोली, मुझे समझ में नहीं आता, मेरे पास सब कुछ है, धन दौलत है, बड़ा आलीशान मकान है जिसमें मैं रहती हूँ, मोटर गाड़ी, नौकर चाकर, मेरे पास सब कुछ है। बेशक कुछ वर्ष पहले उसके पति का देहांत हो गया था, लेकिन उसके बच्चे बहुत नेक और सुशील हैं। उसके बच्चे उससे कहते हैं, माँ तुम्हें जो चाहिए वो हम तुम्हें देंगे, पर तुम सदा खुश रहा करो। आगे उस महिला ने कहा, मेरे पास हर सुख है, लेकिन फिर फिर भी मेरे पास चित्त शांति नहीं है, मेरे पास दिल का चैन नहीं है। कई बार मैं अपने कमरे में जाकर चुपचाप आंसू बहाती हूँ और ईश्वर से पूछती हूँ, हे भगवान, मेरी दशा ऐसी क्यों है? मेरे पास सब कुछ होते हुए भी मेरे दिल में चैन क्यों नहीं है? कभी-कभी मेरे बच्चे मुझे रोता देखकर पूछते हैं, माँ तुम रो क्यों रही हो? बताइए, उस समय मैं अपने बच्चों से कैसे कहूँ कि जिस चीज़ की मुझे ज़रूरत है वो तुम मुझे नहीं दे सकते।
ऐसा कहकर वह फिर से रोने लगी। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, हम में से कई लोगों की दशा ऐसी है। हमारे पास सब कुछ है, फिर भी हमारे चित्त में चैन नहीं है। कई साल पहले गुरुदेव sadhu vaswani जी ने कहा, मैं किसी गांव में चलकर कुछ दिन शांति में बिताना चाहता हूँ। वे एक गांव में पहुँचे, वहाँ शायद तीन चार दिन रुके थे। गांव के मुखिया को पता चलता है कि गांव में एक दरवेश, एक संत, एक फकीर पधारे हैं। मुखिया घोड़े पर सवार होकर आता है और sadhu vaswani जी से भेंट करता है। वह गुरुदेव से कहता है, यहाँ आकर आपने हमारे गांव को धन्य कर दिया, परंतु मेरे दिल में एक प्रश्न है, कृपया आप मेरे इस प्रश्न का उत्तर दें। वह बोला, मेरे पास सब कुछ है, धन दौलत ऐशो आराम। फिर उसने धीमे स्वर में कहा, मेरी चार बीबियां हैं। वह मुसलमान था, उसे चार बीबियां रखने की इजाज़त थी। उसने कहा, मेरी चार बीबियां हैं और चारों ही मेरी बहुत अच्छी खिदमत करती है, क्योंकि हर एक चाहती है मैं अपना ज़्यादा समय उसी के साथ बिताऊं। मेरे पास सब कुछ है, इस गांव में लोग मुझे सबसे बड़ा आदमी समझते हैं, मेरा बहुत सम्मान करते हैं, मेरे आगे सजदा करते हैं, मेरे पास सब कुछ है। इसके बावजूद मैं आपको सच कहता हूँ, मैं सुखी नहीं हूँ। मुझे बताइए इसका क्या कारण है। तब गुरुदेव sadhu vaswani जी ने गांव के मुखिया से कहा, मुखिया जी आप सुखी नहीं हैं क्योंकि आपके मन में शांति नहीं है। सुख की कुंजी है चित्त शांति। जहाँ चित्त शांति है फिर वहाँ भले और कुछ ना भी हो तो भी इंसान सुखी होता है। देखिए, संतों, फकीरों, दरवेशों या प्रभु के भक्तों के पास कुछ नहीं होता है। Nothing in the morn have I and nothing do I have at night, yet there is none on this earth happier than I. दो हजार साल पूर्व एक दरवेश इस पृथ्वी पर आए, ये शब्द उन्हें के हैं। वह कहते हैं, सुबह जब मैं उठता हूँ तो मेरे पास कुछ भी नहीं होता, जब रात को सोने जाता हूँ तो भी मेरे पास कुछ भी नहीं होता। इसके बावजूद मुझसे अधिक सुखी इंसान इस पृथ्वी पर और कोई नहीं है।
गुरुदेव ने मुखिया से कहा, आप इसलिए सुखी नहीं हैं क्योंकि आपके पास चित्त शांति नहीं है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, श्रीमद् भगवत गीता में श्री कृष्ण अपने प्रिय शिष्य को शिक्षा देते हैं, हे अर्जुन, अशांत से कुतः सुखम। जिस मनुष्य के भीतर अशांति है वह सुखी कैसे हो सकता है? सुख की कुंजी, सुख का रहस्य तो है चित्त शांति। गुरुदेव की बात सुनकर मुखिया कहता है, बेशक मेरे पास चित्त शांति नहीं है, लेकिन इसका कारण क्या है? तब गुरुदेव sadhu vaswani जी ने कहा, इसका कारण है हमारा मन। हमारा मन सारा समय भटक रहा है और हम इस मन के साथ भटक रहे हैं। देखो, सुबह से हमारी भटकन शुरू होती है। मन है जो कहाँ कहाँ नहीं भटकता, और इस मन के साथ हम भी भटकते फिर, हम भी भटकते फिर रहे हैं, दिन भर भटकते रहते हैं। फिर जब रात आती है तो भी मैं, तो भी हमें चैन नहीं मिलता, क्योंकि सपनों में हमारे मन की भटकन जारी रहती है। इस मन के भटकने के कारण हमें चित्त शांति नहीं मिलती। आगे मुखिया गुरुदेव से कहता है, हुजूर आप खुदा के नेक बंदे हैं, आज आपके मुख से मैं अनूठे शब्द सुन रहा हूँ। बेशक मैं दुखी हूँ क्योंकि मेरे पास चित्त शांति नहीं है। मेरे पास चित्त शांति नहीं है क्योंकि मेरा मन सारा समय भटकता रहता है, लेकिन कृपया मुझे बताइए मेरा मन क्यों भटकता है? इस पर गुरुदेव ने कहा, मन भटकता है क्योंकि मन कहीं न कहीं जा अटकता है। मन के भटकने का मूल कारण है मन का कहीं न कहीं अटकना। हम इस मायावी संसार में रहते हैं, ये संसार रूप और नाम का ताना बाना है। हमारा मन किसी न किसी रूप से, किसी न किसी चीज़ से बंध जाता है। मन किसी रूप से या किसी चीज़ पर अटक जाता है और इस अटकने से भटकना शुरू होता है। फिर इस भटकने से हमारी चित्त शांति छू हो जाती है। इसलिए सब कुछ होते हुए भी हम सुखी नहीं होते।
मेरे प्यारे भाई और बहनों, हम कहीं ना कहीं अटके हुए हैं। हमें आसक्ति ने बाँध रखा है। वास्तव में हम में से एक एक अलग धाम की धारा है। हम तो उस धाम से आए हैं जिसे गुरु जी ने अपनी पवित्र वाणी में सचखंड कहा है। सचखंड वसै निरंकार। सचखंड में निरंकार बसता है। एक समय था जब हम भी वहाँ उन्हीं के साथ रहते थे, फिर पता नहीं क्या हुआ जो हम उनसे अलग होकर यहाँ आ गए हैं। हम वास्तव में एक चेतन धारा हैं। इस धारा ने आकर पृथ्वी लोक में निवास किया है। यह पृथ्वी लोक, जैसा कि मैंने पहले कहा, रूप और नाम का ताना बाना है। इस पृथ्वी लोक में आकर धारा अपना सच्चा स्वरूप भूलकर किसी रूप या नाम से बंध जाती है और इसे बंधन और इसी बंधन से उठता है मोह, आसक्ति। इसी मोह से भटकन पैदा होती है और भटकन से चित्त शांति भंग हो जाती है, जिसके, जिससे मनुष्य का सारा सुख चैन चला जाता है। इस मन को कैसे रोकें? यह सवाल अर्जुन श्री कृष्ण से करता है। वह श्री कृष्ण से कहता है, हे केशव, तुम कहते हो हमारे दुख का कारण मन का भटकना है। अब बताओ इस मन का भटकना कैसे बंद हो? इस पर भगवान श्री कृष्ण ने कहा, प्रिय अर्जुन, मन के भटकन को रोकना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन असंभव नहीं है। It is difficult but it is not impossible. Arjun, तुम भी मन को भटकने से रोक सकते हो। इसके लिए दो बातों की जरूरत है। पहली बात वैराग्य और दूसरी बात है अभ्यास। यदि हमारे जीवन में ये दो बातें वैराग्य और अभ्यास हों तो फिर हम भी अपने मन को भटकने से रोक सकते हैं। मेरे प्यारे भाई और बहनों, कई साल पहले जब गुरु गुरुदेव sadhu vaswani जी हमें यह शिक्षा दे रहे थे, तब उन्होंने कहा, वैराग्य और अभ्यास, ये दो बातें हमें Guru Kripa के बिना नहीं मिल सकती। इसलिए देखा जाए तो वास्तव में हमें तीन बातों की ज़रूरत है, वैराग्य, अभ्यास तथा Guru Kripa. गुरु की कृपा से हम उत्साहित होते हैं, गुरु की प्रेरणा से हमारे भीतर अभ्यास की चाह उठती है और हम अभ्यास में डटे रहते हैं। तीनों लोकों में एक ही किश्ती, Guru Kripa ले कर तू भक्ति।
भज गोविन्दं भज गोविन्दं भजो रे भाई गोविन्दं। भज गोविन्दं भज गोविन्दं भजो रे भाई गोविन्दम्। तीनों लोकों में एक ही किश्ती, गुरु कृपा लेकर तू भक्ति। संतन चरणन बैठ जरूर, मांग खजाना चरणन धूल। तीनों लोकों में एक ही किश्ती, गुरु कृपा लेकर तू भक्ति। संतन चरणन बैठ जरूर, मांग खजाना चरणन धूल।
उठ जग अंजलि अखियाँ खोल, सब है फानी गोविंद बोल। भज गोविंदम भज गोविंदम भजो रे भाई गोविंदम। भज गोविंदम भज गोविंदम भजो रे भाई गोविंदम।
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, जैसे जैसे हम अभ्यास के राह में आगे आगे कदम बढ़ाते हैं, वैसे वैसे हमारे जीवन में वैराग्य की ज्योति जगमगाने लगती है। फिर जब हमारे जीवन में वैराग्य भाव उत्पन्न होता है, तब तो मन की भटकन को रोकना हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है। और जो अपने मन की भटकन को रोक लेता है, उसे अपने आप चित्त शांति मिल जाती है। जब चित्त चित्त शांति मिल जाती है, फिर तो वह इंसान हर हाल में सुखी रहता है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, यह वैराग्य क्या है? वैराग्य का अर्थ है वैराग। वैराग।
वैराग शब्द दो शब्दों से बना है। राग क्या है? राग है मोह, राग है आसक्ति, राग है कहीं ना कहीं अटकना। हम धन धन दौलत में अटक जाते हैं, मान सम्मान में अटक जाते हैं। कुछ संसार की चीज़ें हैं जिनमें हम जा अटकते हैं या अपने परिवार के किसी सदस्य के मोह में अटक जाते हैं। देखो, कुछ लोगों को अपने पुत्र से बहुत मोह होता है। एक महिला थी, उसका बेटा विदेश में रहता था। दो महीनों से उसे अपने पुत्र का एक भी पत्र नहीं आया, इसलिए वह सारा समय रोती रहती थी। अगर उसे पूछो, माताजी तुम क्यों रो रही हो, तो वह कहती, दो महीने हो गए मेरे पुत्र के यहाँ से एक भी पत्र नहीं आया है। मेरे अंदर पता नहीं कैसे कैसे विचार उठ रहे हैं, पता नहीं उसे क्या हो गया है। उसने मुझे वचन दिया था कि हर हफ्ते वह मुझे पत्र लिखेगा। वह मुझे हर हफ्ते पत्र लिखता भी था। अचानक पिछले दो महीनों से पत्र आना बंद हो गया है। अब तो मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे बार बार रोना आता है, मैं स्वयं को रोक नहीं पा रही हूँ। इस तरह हम कहीं ना कहीं मोह में अटक ही जाते हैं। कुछ दिन पहले मैंने आपको संत तुलसीदास के बारे में बताया था। उन्हें अपनी धर्म पत्नी रत्नावली से कितना मोह था। रात के समय वे अपनी पत्नी से मिलने के लिए नदी पार करते हैं और आधी रात के समय रत्नावली के मायके पहुंचते हैं और उसके कमरे का दरवाज़ा खटखटाते हैं। उनकी पत्नी सो रही थी। जब वह उठकर दरवाज़ा खोलती है तो सामने अपने पति को देखकर दंग रह जाती है। उस समय रत्नावली के मुख से ऐसे शब्द निकले जिनसे तुलसीदास का जीवन ही बदल गया। तुलसीदास बन गए संत तुलसीदास। उनकी पत्नी कहती है, ये शरीर तो हाड मांस और रक्त का पुतला है, तुम इससे इतना प्यार क्यों करते हो? यदि इस प्यार का आधा हिस्सा भी तुम श्री राम को दो तो तुम रंग जाओ। कंचन काया झूठ का पुतला, निज सुखदाता राम, नूरी गोविंद गाय मना, राम नाम पाओ विश्राम।
कंचन काया झूठ का पुतला, निज सुख दाता, राम राम। नूरे गोविंद गाओ मना, राम नाम पाओ विश्राम। नूरे गोविंद गाओ मना, राम नाम पाओ विश्राम।
कंचन काया झूठ का पुतला, निज सुखदाता राम राम। नूरी गोविंद गाओ मना, राम नाम पाओ विश्राम। नूरी गोविंद गाओ मना, राम नाम पाओ विश्राम।
हरे रामा हरे रामा राम रामा, हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे रामा हरे रामा राम रामा, हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे हरे।
मेरे प्यारे भाई और बहनों, पत्नी के ये शब्द किसी तीर की तरह तुलसीदास जी के दिल में उतर जाते हैं। पत्नी बेचारी तो जानती नहीं थी कि उसके मुख से निकले शब्दों का इसके पति पर ऐसा प्रभाव होगा। इन शब्दों को सुनकर मानो तुलसीदास जी किसी गहन निद्रा से जाग उठे थे। अचानक उनकी सुप्त चेतना जाग उठती है। वे उसी समय सब कुछ छोड़कर चले गए। उन्होंने कहा, अब मेरा संसार से कोई लेना देना नहीं है। आगे चलकर वे संत तुलसीदास बन गए। कहने का तात्पर्य यह है कि हम किसी ना किसी के मोह में अटके हुए हैं। वैराग्य है इस मोह से दूर रहना। वैराग, राग है मोह, वैराग्य है मोह से दूर रहना। मेरे प्यारे भाई और बहनों, हम ये शरीर नहीं हैं, हम तो एक धारा हैं, हम मन भी नहीं हैं। ये मन जो सारा समय भटकता रहता है, यह मन तो भटकता है पर हमें भी अपने साथ भटकाता है। हम तो कुछ और ही है। जब हम उसका ध्यान करेंगे तब हमारे भीतर वैराग्य भाव उत्पन्न होगा। हम अलख धाम की धारा हैं, लेकिन यहाँ आकर अटक गए हैं। फिर अचानक एक दिन आवाज सुनते हैं, लौट लौट मुसाफिर, लौट लौट मुसाफिर, लौट, यहाँ आकर तुम कहाँ अटक गए हो।
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, समय के अभाव के कारण अब इस विषय को यहीं विराम देते देते हैं। यदि भगवान की इच्छा रही तो आगे की चर्चा कल करेंगे। ओम शांति शांति शांति।